Welcome to BollyGirl. एक वक्त था जब ऑडियंस साउथ इंडस्ट्री को बिल्कुल भी रिकॉग्नाइज नहीं किया करती थी and they have not popular message. But today this is time जब ऑडियंस कंटिन्यूसली बॉलीवुड मूवीज़ को टॉलीवुड मूवीज से कंपेयर करती है। इवन आज बॉलीवुड से ज़्यादा टॉलीवुड को देखना प्रेफर किया जाता है। But what are the things जो टॉलीवुड को बॉलीवुड से अच्छा बनाता है एंड वहीं बॉलीवुड की क्या चीज़ें हैं जो उसे कंटिन्यूसली नीचे गिराती जा रही हैं। In this video we will discuss on Bollywood versus Tollywood and we will find out ऐसी क्या चीज़ें हैं जिसकी वजह से लोग बॉलीवुड को अनरिकॉग्नाइज और टॉलीवुड को अच्छा बताते हैं। As always this is going to be an interesting video, so आप सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें।
पुष्पा नाम सुन के फ्लावर समझे क्या? फ्लावर नहीं, फायर है मैं।
Number one, disrespect of religions. We know already India is an democratic country जहाँ पर लोगों के पास अपने अलग-अलग धर्म हैं जिसके आधार पर वो जीते हैं। सो प्रॉब्लम इज़ दैट कि जब भी बॉलीवुड कुछ रिलीजन रिलेटेड मुद्दों पर मूवीज़ बनाता है, so there is so many people जिनके पर्सनल सेंटिमेंट हर्ट होते हैं, बिकॉज अगर किसी की मान्यताओं के अपोजिट कुछ भी दिखाया जाएगा तो वो हर्ट ही होंगे। बट ऐसा भी नहीं है कि बॉलीवुड गलत है, because they try to make understand to people something different from their perceptions. और किसी की मान्यताओं को ब्रेक करना इट्स नॉट ईजी। जहाँ कुछ लोग इन चीज़ों को समझते हैं तो कुछ लोग नहीं समझ पाते, जिसकी वजह से बॉलीवुड को अच्छा या बुरा कहा जाता है। And if we are talking about Tollywood, so हमने रेयर ही मूवीज़ देखी हैं जो रिलीजन रिलेटेड हो, और वो अपनी सारी मूवीज़ में ये ध्यान रखते हैं कि रिलीजन रिलेटेड किसी का सेंटिमेंट हर्ट नहीं होना चाहिए। और लोग जिस चीज़ को जैसा मानते हैं साउथ इंडस्ट्री हमें वैसा ही दिखाती है। दैट इज़ वाई ऑडियंस इनसे जल्दी कनेक्ट होती है एंड इंजॉय करती है। According to our team this is totally depend on understanding कि ऑडियंस को किस तरह देखती एंड समझती है।
जैसे एक भक्त भगवान के बिना अधूरा होता है, वैसे ही भगवान भी एक सच्चे भक्त के बिना अधूरा होता है।
Number two, lack of execution. हमने ज़्यादातर लोगों से सुना है कि बॉलीवुड अपने ओरिजिनल कंटेंट नहीं लेकर आता एंड वो हमेशा रीमेक बनाता है, और वहीं टॉलीवुड अपने ज़्यादातर ओरिजिनल कंटेंट बनाता है। वी एक्सेप्ट दैट कि पिछले कुछ सालों में बॉलीवुड की ज़्यादातर मूवीज़ रीमेक ही रही है, बट आपको ये समझना होगा कि रीमेक इज़ नॉट प्रॉब्लम, बल्कि lack of execution of movies ये एक बड़ा प्रॉब्लम है। बिकॉज रीमेक तो पहले भी बनाए जाते थे और ज़्यादातर रीमेक सुपरहिट होती थी। Movie Kabir Singh, Wanted, Rowdy Rathore, these were movie जो रीमेक थी, बट फिर भी बॉलीवुड ऑडियंस ने इन मूवीज़ को ट्रेमेंडस रिस्पॉन्स दिया था और मूवी सुपरहिट हुई थी। ऐसा सिर्फ इसलिए हुआ था बिकॉज डायरेक्टर्स ने मूवी को एग्जीक्यूट सही तरीके से किया था, जो कि आज बॉलीवुड डायरेक्टर नहीं कर पा रहे और बॉलीवुड मूवीज़ फ्लॉप हो रही हैं। आप सभी को ये समझना चाहिए कि ऐसा बिल्कुल नहीं है कि साउथ इंडस्ट्री में रीमेक नहीं बनाए जाते।
They also lots of remakes और ज़्यादातर फ्लॉप भी होती हैं। हमने साउथ की कुछ मैन मूवीज़ को ही देखी है जिसके बेस पर हम उन्हें अच्छा और बॉलीवुड को बुरा कहते हैं, बट देखा जाए तो दोनों जगहों पर सेम सिमिलैरिटीज़ होती हैं। बस फ़र्क इतना है कि साउथ की कई चीज़ें हम नहीं जान पाते और वहीं बॉलीवुड की छोटी सी छोटी बातों को हम नोटिस करते हैं। हम ये ज़रूर मानते हैं बॉलीवुड अपने रीमेक में वो एग्जीक्यूशन नहीं दे पा रहे जिसकी एक्चुअल में ज़रूरत है। आप इस बारे में क्या सोचते हैं? Do let us know in the comment.
Don't angry me. जो मैं बोलता हूं वो मैं करता हूं, और हाँ, जो मैं नहीं बोलता हूं वो मैं डेफिनेटली करता हूं।
Number 3, nepotism. आज एक ऐसा समय है जहां बॉलीवुड नेपोटिज्म के नाम पर काफ़ी ज़्यादा ट्रोल होता है, बिकॉज ऑडियंस को ऐसा लगता है कि आउटसाइडर को इंडस्ट्री में जगह नहीं दी जाती एंड सेलिब्रिटी अपनी ही फैमिली मेम्बर्स को लॉन्च करते हैं। But here everyone should be understand कि कौन सा सेक्टर है जिस सेक्टर में नेपोटिज्म नहीं होता। हर एक इंसान यही चाहता है कि उसके बनाए गए पोजीशन को उसके आने वाले जनरेशन ही संभाले, बिकॉज ये तो ह्यूमन नेचर है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि साउथ में बिल्कुल भी नेपोटिज्म नहीं है, ऐसा ही सेम साउथ में भी है। नेपोटिज्म वहाँ भी है, इवन वहाँ तो और भी ज़्यादा है। So I mean to say nepotism is everywhere. बस हमें इतना समझना चाहिए कि आउटसाइडर के लिए इंडस्ट्री में एंट्री लेना काफ़ी मुश्किल होता है, भले ही वो एक डिजर्विंग एक्टर क्यों ना हो, बिकॉज इंडस्ट्री में ऑलरेडी स्टेबल लोग बैठे हुए हैं। हमने कई ऐसे एक्टर्स देखे हैं जो नेपोटिज्म की वजह से इंडस्ट्री में आ तो गए, बट कुछ एक फिल्म के बाद ही ऑडियंस उन्हें नापसंद करने लगी, बिकॉज उनकी एक्टिंग बिल्कुल भी डिजर्विंग नहीं थी। अगर होती तो ऑडियंस इन्हें ज़रूर पसंद करती, बिकॉज अपना बेस बनाना उसके टैलेंट पर डिपेंड करता है, ना कि सपोर्ट पर। सपोर्ट तो बस कुछ ही दिनों के लिए होता है, but there are some person in the industry जिनकी वजह से बॉलीवुड आज इतना ज़्यादा बदनाम है, बिकॉज ऐसे भी कुछ लोग हैं जो बिल्कुल ही कंपैशनलेस हैं और वो ऐसे शर्मनाक काम करते हैं जिसकी वजह से हमें सुशांत सिंह राजपूत जैसे डिजर्विंग एक्टर को खोना पड़ता है।
जिस महफिल ने ठुकराया हमको, क्यों उस महफिल को याद करें? आगे लम्हे बुला रहे हैं, आओ उनके साथ चलें। थोड़ा बहुत हम भी लिख लेते हैं।
Number 4, makers responsibility. If you are makers of movie, so this is your responsibility कि आपकी दिखाई गई चीज़ें या बोली गई चीज़ें किसी के पर्सनल सेंटिमेंट को हर्ट ना करती हो। बिकॉज अगर आप ऑडियंस के अगेंस्ट मूवी में कुछ ऐसा दिखाते हैं जो ऑडियंस के लिए अनसुटेबल हो, सो ऑडियंस उसे नापसंद ही करेगी। बॉलीवुड में ऐसे कई डायरेक्टर्स एंड एक्टर्स हैं जो ऑलरेडी अपने कई स्टेटमेंट या फिर कई बेकार की चीज़ों की वजह से कंट्रोवर्सी में फंसे रहते हैं, जो कि बॉलीवुड की इमेज को पूरी तरह से डाउन करता है। और शायद इसी वजह से ऐसे बहुत से लोग हैं जो इन चीज़ों की वजह से बॉलीवुड को बॉयकॉट करना चाहते हैं। In other hand, if we are talking about south industry, so वो इन चीज़ों को काफ़ी स्मार्टली एंड साइलेंटली हैंडल करते हैं, बिकॉज दे नो वेरी वेल कि audience is everything. With it Bollywood की ज़्यादातर ऑडियंस टॉलीवुड की मूवीज़ के अलावा और किसी चीज़ों पर ध्यान नहीं देती। हालांकि कई सारी खबरें यहाँ तक पहुँचती भी नहीं, जिसकी वजह से हम साउथ की कई सारी कंट्रोवर्सीज को नहीं जान पाते और जिस वजह से हम सिर्फ टॉलीवुड की तारीफ़ें करते हैं। बल्कि ये सभी चीज़ें हर एक इंडस्ट्री में होती हैं और इस बात को इंडियन ऑडियंस को अच्छे से समझनी चाहिए। आपको क्या लगता है, वी आर राइट और wrong? Do let us know in the comment.
Bollywood को हम बहिष्कार करेंगे। और सुनो, साउथ इंडियन मूवी जिंदाबाद। और बॉलीवुड, एक मिनट, एक मिनट भाई, नहीं शोर नहीं, बॉलीवुड वांटेड स्टाइल।
Number 5, angle of audience. This is the important point for any kind of cinema कि ऑडियंस इस चीज़ को किस तरह से परसीव करती है। Because today that is the time जब आज बॉलीवुड ऑडियंस ने अपना डिफरेंट एंगल ऑफ वॉचिंग को बिल्ड कर लिया है, जिसके खिलाफ वो किसी और चीज़ को नहीं मानना चाहते। जहां हमारी टीम के अकॉर्डिंग हाइपर नेशनलिज्म देखने को मिल रही है, लोग बिना किसी रीज़न के हाइपर नेशनलिज्म फॉलो कर रहे हैं और बॉलीवुड की ज़्यादातर मूवीज़ को किसी अननेसेसरी एंगल से क्रिटिसाइज़ किया जाता है और उसे नाम नेशनलिज्म का दिया जाता है। And that is the perception related to Bollywood, जिसकी वजह से आज बॉलीवुड को इतना सफ़र करना पड़ रहा है। वहीं अगर हम बात करें साउथ इंडस्ट्री की, तो अभी करंट में ऐसा कुछ है नहीं। टॉलीवुड ऑडियंस अभी कूल है और मूवीज़ को एंजॉय करने में बिलीव रखती है, ना कि उसे क्रिटिसाइज़ करने में। So that is why Tollywood में ऐसा कुछ सुनने को नहीं मिलता, इसलिए हम आज टॉलीवुड को ज़्यादा अच्छा मानते हैं, बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है।
पुष्पा नाम सुन के फ्लावर समझे क्या? फ्लावर नहीं, फायर है मैं।
तो चलिए that's wrap on this video. This was our personal thoughts on Bollywood versus Tollywood. आपके हिसाब से आपके थॉट्स हमसे अलग भी हो सकते हैं, विच इज़ टोटली डेमोक्रेटिक। आप हमें comment में अपने थॉट्स ज़रूर शेयर कर सकते हैं। विद इट, अगर आपको video पसंद आए तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें for which you want. Bye bye.